आइए एक और उदाहरण देखते हैं। एक एपी जिसका प्रथम पद 21 व अंतिम पद नौ सौ चौरानवे है, का कुल योगफल इकहत्तर हजार पचास है। एपी में कुल पदों की संख्या ज्ञात कीजिए। प्रश्नानुसार एपी का प्रथम पद ए, अंतिम पद ए एन तथा एपी के सभी पदों का योगफल एस ज्ञात है, जिसकी सहायता से हमें एपी के कुल पदों की संख्या एन ज्ञात करनी है। क्या आप बता सकते हैं इसके लिए हमें क्या करना होगा? जी हाँ, यहाँ हमें एपी के प्रथम n पदों के योगफल के सूत्र का प्रयोग करना होगा। इस सूत्र में ए, ए एन तथा एस का मान प्रतिस्थापित कर हल करने पर हमें n बराबर 140 मिलता है। अतः एपी में कुल 140 पद होंगे। आज इस वीडियो में हमने एपी के प्रथम n पदों के योग पर आधारित कुछ दिलचस्प उदाहरण देखे। अगली वीडियो में हम देखेंगे कि इस प्रकार के प्रश्नों को हल करते हुए साधारणतः क्या गलतियां हो सकती हैं।